दुनिया में जितने अजीब लोग रहते हैं, उतने ही अजीब कई फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं, जिनमें कभी इंसान की जानवरों से लड़ाई होती है तो कहीं बेजुबान जानवरों को मार दिया जाता है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जया दायमा। स्वागत करती हूं आप सभी का Hind Now में। आज की हमारी इस वीडियो में आप जानेंगे उस फेस्टिवल के बारे में जहां सांपों को महज कुछ देर के मजे के लिए मार दिया जाता है। अमेरिका के टेक्सास के एक छोटे से शहर में हर साल चार दिनों तक world largest rattlesnake festival होता है। इस फेस्टिवल में हजारों सांपों को एक साथ मार दिया जाता है। बता दें, पिछले उनसठ सालों से ये फेस्टिवल हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। सबसे पहली बार इस फेस्टिवल का आयोजन सन उन्नीस सौ अट्ठावन में हुआ था, जिसे जूनियर चैम्बर ऑफ कॉमर्स यानी कि जेसीसी ने आयोजित करवाया था। इसका मकसद लोगों के लिए खतरा बनते जा रहे रैटल स्नेक की संख्या को कम करना था। हर साल ये फेस्टिवल मार्च में आयोजित होता है, जिसे देखने के लिए हजारों लोग आते हैं। साथ ही मारे गए सांपों के खून से पेंटिंग और तरह-तरह के आर्ट में इसका इस्तेमाल होता है। लोगों की सुरक्षा के नजरिए से हर साल इस फेस्टिवल में खतरनाक सांपों का सफाया किया जाता है। बता दें कि इस फेस्टिवल के शुरू होने से पहले इन सांपों को कई दिनों तक भूखा रखा जाता है, जिसके बाद इनके जहर को निकाला जाता है, फिर इन्हें मारकर इनकी पूरी स्किन बाहर निकाल दी जाती है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? इस वीडियो के लिए आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही Hind Now को अभी के अभी सब्सक्राइब करें।